कोहका के भेलवा तालाब के पानी को छठ महापर्व के नाम पर निकालकर कम कर दिया गया है और तालाब के अंदरूनी दीवारों पर वॉल पेंटिंग कराई गई है, जिसे देखकर क्षेत्रवासियों में काफी आक्रोश देखा जा रहा है।
उत्तर भारतीयों का छठ महापर्व प्रारंभ हो चुका है और इस बीच शहर के कई तालाब विवादों में हैं। कहीं सफाई को लेकर तो कहीं राजनीति को लेकर। कोहका के भेलवा तालाब के पानी को जबरिया कम कर दिया गया और पानी उतरने के बाद तालाबों के अंदरूनी दीवारों पर जनप्रतिनिधियों एवं नेताओं द्वारा अपने नाम की वॉल पेंटिंग करा दी गई है, जिससे क्षेत्रवासी काफी खफा नजर आ रहे हैं। साथ ही कोहका विकास समिति ने सवाल उठाया है कि अब बरसात का मौसम भी समाप्त हो गया है और ऐसे में आने वाले ठंड के बाद भीषण गर्मी भी पड़ेगी, जिससे तालाब जल्दी सूख जाएगा और आसपास के क्षेत्रों में भूमिगत जल स्तर भी कम हो जाएगा, जिसकी जवाबदारी किसकी होगी। इस तालाब को भरने के लिए अभी तक कोई वैकल्पिक व्यवस्था भी नहीं की गई है। और तो और इस तालाब में पूरे कोहका क्षेत्र में बनी नालियों में बहने वाले गंदे पानी भी इसी तालाब में आकर जमा होता है, जिससे यह भी सवाल आ रहा है कि इस पवित्र त्योहार को मनाने के लिए महिलाएं क्या इस अपवित्र जल में खड़ी होंगी।
हमने सुना है कि जल ही जीवन है और जल को संचित रखना हम सबका दायित्व होता है, कर्तव्य है। जैसे कि हम जानते हैं कोहका भेलवा तालाब हमारे कोहका का सबसे बड़ा तालाब है और यहाँ हमारे जितने भी भाई बंधु हैं, सिंह है, पांडे हैं, मिश्रा हैं, सभी लोग जिन्होंने छठ मनाते हैं। हमने सुना है कि तालाब में पानी भर के छठ मनाया जाता है, लेकिन पहले बार ऐसा देखा गया है कि तालाब का मेड़ खोद कर, जेसीबी के द्वारा खोद कर पानी यहाँ हजारों लीटर पानी को खाली किया गया है, केवल अपने राजनीतिक प्रचार प्रसार के लिए। चाहते तो दीवार बाउंड्री के किनारे मतलब तालाब के मेड़ में बैनर पोस्टर लगा के भी इनका प्रचार किया जा सकता था, लेकिन ऐसा नहीं किया गया है। और दूसरा बात, पानी पूरा कोहका पुरानी बस्ती का गंदा पानी भेलवा तालाब में आ रहा है, जिसमें कि इस बार तो छठ मनाना उचित भी नहीं है, पानी इतना गंदा हो चुका है। समय समय का बात है, बार बार मैं पार्षद जी को इस बात से अवगत कराया हूँ, लेकिन कोई उचित कार्रवाई नहीं हुआ है और ये नाली का पानी पूरा रोड में ही बहता है। तो जो हमारे छठ मनाने वाले दीदी, बहन, भाभी लोग हैं, जो पानी को लांघ के आएंगे, गंदा पानी को नाली का, ये छठ मनाना उचित नहीं है और इसका जल का पूर्ति किसी भी प्रकार से किया जाना असंभव है। इसमें हज़ारों लीटर पानी का बर्बादी किया जा चुका है। बस मैं इतना ही बोलता हूँ, अपने वाणी को विराम देता हूँ।
मैं ईश्वरी भाई जो पिछले ईश्वरी भाई वर्मा जी ने कहा है, उनके सारे बातों से मैं पूर्ण रूप से सहमत हूँ। और जो इन्होंने कहा कि जल, तालाब का जल जो निकाला गया है, इसकी क्षतिपूर्ति तो मतलब असंभव है। और इसके लिए कुछ कार्य किया जाए, जो भी भाई, जो भी इनके ये किए हैं, इनका पूर्ति के लिए भी व्यवस्था करना चाहिए। बस इतना कह करके मैं
परेशानी है, तालाब में भी पानी खाली करवा दिया है छठ त्यौहार मनाने के लिए, और पानी आने इसमें भरने के लिए कोई व्यवस्था नहीं हुआ है, मोटर पंप लगाया नहीं है, तो तत्काल इसके मोटर की व्यवस्था किया जाए और पानी को तत्काल भरा जाए, क्योंकि अभी गर्मी ठंड है, ठंड के बाद गर्मी आएगा, पानी खाली हो जाएगा, बोर लोग का सूख जाएगा और यहाँ नाली का पानी भी परमानेंट चल रहा है, उसको बंद किया जाए तत्काल पूरा, और पानी स्वच्छ रहे, स्वस्थ रहे, आदमी यहाँ नहाने धोने के काम और छठ त्यौहार आराम से मनाए और इस तालाब को सौंदर्यीकरण करना है और जो मछली ठेका दिया उसे बंद किया जाए तत्काल।
जी, ये भेलवा तालाब जो है हमारा मतलब कोहका इलाके के लिए एक जाना पहचाना नाम है और सबसे पुराना तालाब है ये। और यहाँ मेरे हिसाब से पूरे पुरानी बस्ती और आसपास के सभी लोगों को जिनके लिए साधन नहीं है उनके लिए एक बहुत बड़ा साधन होता है ये। और मेरा किसी पार्टी विशेष या किसी आदमी से तो हमको कोई दुश्मनी नहीं है, क्योंकि जितने लोग यहाँ पर आते हैं सभी से हमारा प्रेम व्यवहार संबंध है। मैं बिजनेसमैन हूँ, सबसे अच्छा व्यवहार रखता हूँ। लेकिन किसी आस्था के नाम पर अगर हम किसी तालाब का पानी खाली करवा देते हैं या फिर उसमें कुछ व्यवस्था के नाम पे हम अगर किसी तालाब का पानी खाली करवा रहे हैं, तो आने वाले समय में हमको इस साल जो गर्मी पड़ने वाली है, भीषण गर्मी भी पड़ेगी, भीषण ठंडी भी पड़ेगी, तो इसमें जो पानी की व्यवस्था है वो पानी की व्यवस्था फिर से नहीं हो पाएगी। जो जो वर्षा के जल से तालाब भरता है उस उस लायक हम किसी बोरवेल या किसी और व्यवस्था के हिसाब से हम इस तालाब को नहीं भर सकते। अब चूंकि हम आस्था के लिए आज पानी खाली करा दिए, लेकिन उस चीज़ से हमारे पशु पक्षियों को, हमारे रहवासियों को और सारे लोगों को मतलब कितनी तकलीफ होगी पानी के लिए या पीड़ा हमको देखने मिलती है, क्योंकि हम एक ऐसे समाज में रह रहे हैं जहां आज भी तालाब का जो महत्व है वो सबसे ज़्यादा महत्व रखता है। दस गात्र का कार्यक्रम हो, किसी देवी देवता का विसर्जन का कार्यक्रम हो और देवी देवता अनुष्ठान का कार्यक्रम हो, और सबसे ज़्यादा अनुष्ठान मेरे को ऐसा लगता है कि भेलवा तालाब में ही किया जाता है, क्योंकि सारे मतलब एरिया के बीच में ये तालाब आता है।
कोहका का यह भेलवा तालाब भी काफी प्राचीन है और अभी तक इस वार्ड में किसी भी जनप्रतिनिधि ने इसकी जीर्णोद्धार के बारे में नहीं सोचा और क्षेत्रवासियों को पूजा पाठ एवं अन्य कार्यक्रम के लिए भी इसी जल में स्नान करके इसी जल से देवी देवताओं को चढ़ाने के लिए मजबूर होना पड़ता है। जरूरी होगा कि इस ओर जल्द से जल्द शासन प्रशासन ध्यान दे और इस दूषित तालाब को स्वच्छ और सुंदर बनाने का प्रयास करे। ग्रैंड एशियन न्यूज के लिए भिलाई से Santosh Sharma की रिपोर्ट।